हेलो दोस्तों, तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि stenographer kaise bane। दोस्तों stenography एक लैंग्वेज है, इस लैंग्वेज को कोडिंग लैंग्वेज या फिर शॉर्ट हैंड लैंग्वेज भी कहा जाता है। दोस्तों इसमें किसी भी स्पीच को शॉर्ट में लिखना सिखाया जाता है। दोस्तों इसका प्रयोग करने वाले व्यक्ति को stenographer कहा जाता है। दोस्तों सरकार के लगभग सभी विभाग में stenographer की आवश्यकता होती है। दोस्तों सरकारी विभाग में stenographer पद की नियुक्ति कर्मचारी चयन आयोग द्वारा किया जाता है। तो दोस्तों अगर आपका भी सपना है कि आप एक stenographer बने, आप stenography के फील्ड में अपना Career बनाना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको ये बताने वाले हैं कि stenographer Kya Hota Hai, इसके लिए आपके पास योग्यता क्या होनी चाहिए, कैसे stenographer बनते हैं, कौन सा एग्ज़ाम देना होता है, और यदि आप एक stenographer बन जाते हैं तो आपको सैलरी कितनी मिलने वाली है, इन सब के बारे में पूरी डिटेल्स में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों स्वागत है हमारे YouTube channel Career Focus 2.0 में। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको ये बता देते हैं कि stenographer Kya Hota Hai। दोस्तों stenographer वह व्यक्ति होता है जो शॉर्ट हैंड की सहायता से किसी भी व्यक्ति के द्वारा दी जा रही स्पीच को कम समय में उसी प्रकार लिखने की क्षमता रखते हैं, उसे ही हमें stenographer कहते हैं। दोस्तों एक stenographer को न्यायालय, समाचार पत्र, सरकारी संस्थाओं में बोले गए शब्दों को टाइपराइटर की सहायता से तेज़ी से लिखना इनका ही काम होता है। तो दोस्तों अगर आप भी एक stenographer बनना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास योग्यता क्या होनी चाहिए, आइए हम बात कर लेते हैं। दोस्तों stenographer बनने के लिए सबसे पहले आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए। दोस्तों अगर आपने ट्वेल्थ किसी भी स्ट्रीम यानी कि साइंस, कॉमर्स, आर्ट किसी भी स्ट्रीम से अगर आपने अपना ट्वेल्थ कंप्लीट कर लिया है तो आप stenographer के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ साथ stenographer बनने के लिए आपके पास टाइपिंग स्पीड और आपके पास शॉर्ट हैंड का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, तभी आप stenographer बन पाएंगे। इसके साथ साथ आपकी उम्र जो है, एक stenographer बनने के लिए आपकी उम्र अठारह से तीस वर्ष के बीच में होनी चाहिए। यदि आप एस टी का सी कैंडिडेट हैं या फिर ओ बी सी कैंडिडेट हैं तो उम्र में आपको दो से तीन साल आपको छूट वहाँ पे दिया जाता है। आइए पूरी डिटेल्स में बात कर लेते हैं कि ट्वेल्थ पास करने के बाद आपको क्या-क्या करना होता है एक stenographer बनने के लिए। तो दोस्तों अगर आप भी एक stenographer बनना चाहते हैं तो सबसे पहले अपना ट्वेल्थ कंप्लीट कर ले। दोस्तों आप अपना ट्वेल्थ किसी भी स्ट्रीम से कंप्लीट कर सकते हैं। जैसे आप अपना ट्वेल्थ कंप्लीट कर लेते हैं, इसके बाद आपको किसी भी कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी से आप stenography में डिप्लोमा कर सकते हैं, जो कि एक या दो साल का कोर्स होता है, जिससे आपको stenography के बारे में आपको अच्छे से जानकारी हो जाएगी। यदि आप डिप्लोमा कोर्स को नहीं करना चाहते हैं तो आप किसी भी कोचिंग सेंटर से आप शॉर्ट हैंड का कोर्स कर सकते हैं। दोस्तों आप ये ध्यान रखें कि वो शॉर्ट हैंड के पास सरकारी मान्यता उसके पास प्राप्त होनी चाहिए। दोस्तों अगर आप इसमें आपको कोर्स को कर लेते हैं stenography के, तो आपको आसानी से आप इसके एग्ज़ाम्स को क्लियर कर पाएंगे और आसानी से आप एक stenographer बन पाएंगे। दोस्तों जैसे ही आप इस कोर्स को कंप्लीट कर लेते हैं, इसके बाद समय समय पर stenographer बनने के लिए वैकेंसी निकाली जाती है, जिसमें आपको आवेदन करना होता है। दोस्तों आवेदन करने के बाद सबसे पहले आपका रिटन एग्ज़ाम कराया जाता है। दोस्तों रिटन एग्ज़ाम में आपका हिंदी, इंग्लिश, सामान्य गणित, जीके और आपसे रीजनिंग के क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट इसमें होता है रीजनिंग और आपका मैथ। तो दोस्तों आप रीजनिंग और मैथ को अच्छे से तैयारी करके जाएं ताकि आपको एग्ज़ाम आसानी से आप क्लियर कर लें। दोस्तों जैसे ही आप रिटन एग्ज़ाम को क्लियर कर लेते हैं, इसके बाद आपका टाइपिंग टेस्ट ही लिया जाता है। दोस्तों टाइपिंग टेस्ट अगर आप stenography के कोर्स को किए रहेंगे तो आप आसानी से इसके एग्ज़ाम को भी या टाइपिंग एग्ज़ाम को भी आप आसानी से क्लियर कर लेंगे। दोस्तों टाइपिंग टेस्ट को क्लियर करने के बाद आप एक stenographer बन जाते हैं। दोस्तों ये को बता देते हैं जो बहुत सारे स्टूडेंट जानना चाहते हैं कि एक stenographer की सैलरी कितनी होती है। दोस्तों हम बात करें अगर इनकी स्टार्टिंग सैलरी, तो इनकी स्टार्टिंग सैलरी लगभग पच्चीस से तीस हज़ार रुपये इनकी स्टार्टिंग सैलरी होती है। यदि आप एक गवर्नमेंट stenographer बनते हैं तो वहाँ पे सैलरी आपको इससे भी अधिक आपको लगभग पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये आपको सैलरी या फिर उससे भी अधिक आपको सैलरी आपको गवर्नमेंट में आपको मिल जाता है। तो दोस्तों ये थी जानकारी कि stenographer kaise bane। I hope आप समझ गए होंगे कि stenographer कैसे बनते हैं, इसके लिए आपके पास योग्यता क्या होनी चाहिए, कौन सा एग्ज़ाम देना होता है, कितनी सैलरी होती है। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।